सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होंगे। एंड आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं top ten institutions of I P university. I P university के top ten colleges कौन कौन से होंगे आपके लिए, और उसके अंदर से आप देखिएगा कि जो पर्टिकुलर कोर्स आप करना चाहते हैं वो कोर्स कौन सा इंस्टीट्यूट आपको ऑफर कर रहा है। एक छोटी सी रिक्वेस्ट हमारी रहती है कि अगर आपको वीडियो सही लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अगर सही ना लगे तो बिल्कुल भी सब्सक्राइब मत करना। हम लोग पूरी मेहनत करते हैं आप लोगों के लिए, अगर सही लगे सिर्फ और सिर्फ तभी आप सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। सो, देखिए, बहुत सारे स्टूडेंट्स को एक कंफ्यूजन होती है कि जो IP University है वो एक गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है या फिर प्राइवेट यूनिवर्सिटी है। सबसे पहले हम लोग आपका ये जो कंफ्यूजन है ये दूर कर देते हैं। तो देखिए, अलग अलग तरह की यूनिवर्सिटीज़ होती हैं। किसी यूनिवर्सिटी के अंदर अलग अलग colleges एफिलेटेड होते हैं, किसी यूनिवर्सिटी का एक कैंपस होता है जो फोर्टिफाइड होता है, किसी के अंदर कुछ और स्ट्रक्चर होते हैं, राइट। अगर मैं IP University की बात करूं तो इसके अंदर इनका मेन कैंपस भी है और इसके साथ अलग अलग colleges भी एफिलेटेड हैं। जिनका मेन कैंपस है वो है द्वारका के अंदर, जो कि गवर्नमेंट से ही एफिलेटेड है, यानी कि जो गवर्नमेंट है वही पूरी तरह से उस मेन कैंपस को चलाती है, ठीक है। तो वो आपका पूरा का पूरा गवर्नमेंट फंडेड आपका जो मेन कैंपस है वो है, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर साठ से सत्तर colleges भी हैं जो पूरे Delhi के अंदर अलग अलग जगह पर हैं, जो IP University से एफिलेटेड है। एंड उन साठ से सत्तर colleges के अंदर कुछ गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस भी हैं एंड कुछ प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस भी हैं। तो आप एक तरह से बोल सकते हो कि जो IP University है वो सेमी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, कुछ इंस्टीट्यूशंस प्राइवेट हैं एंड कुछ इंस्टीट्यूशंस वहाँ पर गवर्नमेंट भी हैं। और आपको फीस भी देखने को मिलती है तो जो प्राइवेट यूनिवर्सिटी प्राइवेट जो इंस्टीट्यूशन है जो एफिलेटेड हैं उनकी फ़ीस आपको लगभग एक लाख दस हज़ार, एक लाख बीस हज़ार इतनी भी आपको देखने को मिल जाती है बी बी ए वगैरह के लिए, ठीक है। तो इस तरह से अलग अलग इंस्टीट्यूशंस है, government and private, semi government आप इस यूनिवर्सिटी को बोल सकते हैं। चलिए बात करते हैं टॉप टेन इंस्टीट्यूशंस की। सबसे पहले देखिए, जिनका मेन कैंपस है उसके अंदर जितने भी इनके डिपार्टमेंट्स हैं वो सबसे ज़्यादा पॉपुलर होंगे कि अगर मान लीजिए मेन कैंपस के अंदर आपका पर्टिकुलर कोर्स ऑफर हो रहा है तो डेफिनेटली आपको वहाँ पर एडमिशन लेना चाहिए। लेकिन हाँ, जो मेन कैंपस है उसमें सारे के सारे कोर्सेज ऑफर नहीं होते हैं, कुछ कोर्सेज ही ऑफर होते हैं। मोस्टली वहाँ पर पोस्ट ग्रेजुएशन हो गया या फिर ड्यूअल डिग्री कोर्सेज हो गए या फिर एक दो अंडर ग्रेजुएशन के कोर्सेज भी वहाँ पर ऑफर कराए जाते हैं। तो अगर आपको मेन कैंपस मिल रहा है तो डेफिनेटली आपको मेन कैंपस प्रायोरिटी पर रखना चाहिए। और उसके अंदर से कुछ जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर जो डिपार्टमेंट्स है उसके अंदर ये है, जैसे कि स्कूल ऑफ law, अगर आप वहाँ से मान लीजिए बी एल एल बी करना चाहते हो, आप B B A L L B करना चाहते हो या फिर आप एल एल एम वगैरह करना चाहते हो, तो यहाँ पर स्कूल ऑफ law जो है उनके मेन कैंपस का डिपार्टमेंट वो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है। इसके अलावा अगर हम बात करूँ तो फिर यहाँ पर स्कूल ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है जो कि अगेन मेन कैंपस के अंदर ही है, द्वारका के अंदर ही है। और वहाँ पर बीटेक है, एमटेक है, ड्यूअल डिग्री है, एमसीए आपको करनी है, पीएचडी आपको करनी है, वो सारे के सारे कोर्सेज आप यहाँ से कर सकते हैं। और जो बाकी डिपार्टमेंट्स भी मेन कैंपस के वो भी काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हैं। इन इनके अलावा अगर मैं बात करूँ मेन कैंपस के अलावा तो फिर आप चूज़ कर सकते हैं, आपने नाम सुना ही होगा definitely, Maharaja Agrasen Institute of Technology, right.
M A I T इसको आप बोल देते हो कि Maharaja Agrasen institute institute of technology, जहां पर engineering के लिए काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर इंस्टीट्यूट वो है। तो अगर आप engineering करना चाहते हो और किसी इंस्टीट्यूट से करना चाहते हो तो IP university के अंदर महाराजा अग्रसेन जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया पॉपुलर रहेगा आपके लिए। एंड इसी के साथ साथ यहाँ पर एक management का इंस्टीट्यूशन भी है जिसको बोलते हैं Maharaja Agrasen institute of management studies. अब बहुत सारे इंस्टीट्यूशन है इसके अंदर कि भाई एक जैसे ही नाम है लेकिन अलग अलग जगह पर है। इसके अलावा देखिए जिम्स वगैरह भी आएंगे, तो जिम्स भी नाम से काफ़ी सारे इनके अलग अलग इंस्टीट्यूशन है। तो आपको देखना है कि आप जिसको टारगेट कर रहे हैं वो इंस्टीट्यूशन पर्टिकुलर कौन सा है। तो engineering के लिए जो अग्रसेन कॉलेज है वो डिफरेंट है, और यहाँ पर Maharaja Agrasen institute of management studies भी आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, जो आप जहाँ से आप बी बी ए कर सकते हो, आप बी कॉम कर सकते हो, आप बी सी ए भी कर सकते हो, आप बी एड भी कर सकते हो। तो ये सारे कोर्सेज आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर फिर महाराजा सूरजमल आ जाता है, जो कि काफ़ी पॉपुलर इनका कॉलेज है। तो महाराजा सूरजमल से भी आप अगेन आप बी बी ए बी कॉम जैसे कोर्सेज कर सकते हैं, और भी कुछ कोर्सेज हैं। फिर यहाँ पर एक और पॉपुलर कॉलेज आता है जिसका नाम है VIPS, Vivekananda institute of professional studies. I guess Jin students ने IP university का नाम सुना है तो विप्स का नाम भी काफ़ी ज़्यादा सुना होगा, काफ़ी पॉपुलर कॉलेज है विप्स। और यहाँ पर आप बी बी ए कर सकते हो, बी एल एल बी आप कर सकते हो, बी सी ए आप कर सकते हो, जर्नलिज्म भी यहाँ पर है। एंड इसके अलावा एल एल एम हो एल एल एम हो गया या फिर एम बी ए हो गया, तो ये सारे कोर्सेज आप विप्स से कर सकते हैं। Then इसके बाद मैं आपको कुछ अलग अलग इंस्टीट्यूशंस के नाम बता रहा हूँ, तो इन इंस्टीट्यूशंस के आप नाम सुन लीजिएगा और उस पर रिसर्च आप ज़रूर ज़रूर कीजिएगा। फिर इसके बाद देखिए Jagannath institute of management studies है, जिम्स है, जहां से आप B M B B A वगैरह कर सकते हो, तो यहाँ से आप बी बी ए कर, कर सकते हैं एंड बी कॉम वगैरह भी है। इसके अलावा देखिए जिम्स एक engineering का इंस्टीट्यूशन भी है, राइट। तो engineering वाले इंस्टीट्यूशन को भी आप देख सकते हैं, जगन्नाथ इंस्टीट्यूट ऑफ engineering इस तरह से कुछ नाम है, तो उसमें आप बीटेक वगैरह कर सकते हैं। Then इसके बाद भगवान परशुराम इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, अगेन आप engineering अगर करना चाहते हो तो ये इंस्टीट्यूशन आपके लिए है। फिर भाई परमानंद इंस्टीट्यूट है, then इसके बाद G T B institute of technology है, फिर ट्रिनिटी एक कॉलेज है, वो भी काफ़ी पॉपुलर कॉलेज है। इसके अलावा Delhi institute of advance studies है। तो ये कुछ इंस्टीट्यूशन है जिनको आप टारगेट कर सकते हैं अगर आप IP university को टारगेट कर रहे हैं तो। बस एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि भाई जो Top 10 colleges होते हैं वहाँ पर IP university की प्लेसमेंट्स काफ़ी ठीक ठाक है, आपको टेन एल पी तक की प्लेसमेंट भी देखने को मिल जाती है जो हाईएस्ट प्लेसमेंट होती है। बट इनके बाद जो कॉलेज आते हैं उनके अंदर प्लेसमेंट काफ़ी ज़्यादा नीचे गिर जाती है IP university के अंदर, ठीक है। तो उन कॉलेज के अंदर एडमिशन लेने से पहले आप रिसर्च ज़रूर ज़रूर कीजिएगा। बट अगर आपको ये कॉलेज मिल रहे हैं तो आप एडमिशन ले सकते हो, अच्छे कॉलेज हैं, कोई डाउट वाली बात ही नहीं है, ठीक है। तो ऑल the best जितने भी IP university के एस्पायरिंग स्टूडेंट्स हैं, एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह से इन्फॉर्मेटिव वीडियोस जो है हम लोग आपके लिए लेकर के आते रहेंगे और जितनी भी करियर गाइडेंस है, कॉलेज गाइडेंस है, आपको इसी चैनल पर मिलने वाली है। तो एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टाटा।